Hello everyone, welcome back to my channel KidsLearningFun. आज हम डिस्कस करने वाले हैं class 2 Hindi worksheet. So जो भी बच्चे क्लास सेकंड में पढ़ते हैं उनके लिए ये वर्कशीट काफ़ी हेल्पफुल है। साथ ही साथ जो बच्चे अभी क्लास फर्स्ट से सेकंड क्लास में जाने वाले हैं तो वो भी इस वर्कशीट की हेल्प अपने लिए ले सकते हैं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ लिया है, नीचे दिए शब्दों के अर्थ लिखिए। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं और इनके अर्थ हमें बच्चों से पूछने हैं और फिर उनको लिखना है। ये प्रैक्टिस जो है वो आप अपने बच्चों के साथ घर पे ज़रूर शेयर कीजिए। इनसे उनको नए नए शब्दों का ज्ञान होगा और साथ ही साथ उनके मतलब यानी कि मीनिंग जो है वो भी पता चलेंगे। तो यहाँ पे हमें दिया गया है सरोवर। सरोवर, सरोवर का मतलब होता है तालाब। कोशिश, कोशिश, कोशिश का मतलब होता है प्रयत्न, कोशिश करना, प्रयत्न करना। आंख, आंख का मतलब होता है नेत्र या फिर हम चक्षु भी कह सकते हैं। दोस्त, दोस्त का मतलब होता है मित्र। वायु, वायु का मतलब होता है बच्चों हवा। हड़बड़ी, हड़बड़ी का मतलब होता है जल्दबाजी। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे शब्द वक्त। वक्त का मतलब होता है समय। कोहरा, कोहरा जब सर्दियों में कोहरा होता है यानी कि जब सुबह सुबह जब हम उठते हैं तो थोड़ा थोड़ा अंधेरा दिखता है ना, उसको धुंध बोलते हैं, कोहरा, धुंध। आफत, आफत का मतलब होता है बच्चों मुसीबत। म, म में छोटे ऊ की मात्रा, स में बड़ी ई की मात्रा, ब त, मुसीबत। मौसम, मौसम का मतलब होता है ऋतु। डाल, डाल का मतलब होता है टहनी। फुर्ती, फुर्ती माने चुस्ती से। सो यहाँ हमने कुछ शब्द लिए थे और उनके हमने अर्थों को लिखा है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है लिंग बदल कर लिखो, यानी कि इनके हमें जेंडर चेंज करने हैं और फिर उनको लिखना है। सो ये भी प्रैक्टिस आपको अपने घर पे ज़रूर करनी है। सो पहले नंबर पे हमें दिया गया है छात्र। छात्र किसके लिए यूज होता है? स्टूडेंट के लिए यूज होता है जो लड़का है यानी कि मेल है। और जब हम इसको कन्वर्ट करेंगे यानी कि इसका लिंग जब हम चेंज करेंगे तो बनेगा छात्रा।
सो, इसके बाद हमें दिया गया है दादा, और दादा को जब हम चेंज करेंगे तो बनेगा दादी। दादा, दादी। शिष्य, शिष्य जो है वो लड़के के लिए यूज हो रहा है, स्टूडेंट के लिए, और हम इसका लिंग चेंज करेंगे तो बनेगा शिष्या। आदमी, औरत। पति, पत्नी। हाथी, हथनी। माता, पिता। देव, देवी। सेवक, सेविका। नाना, नानी। नर, नारी। दास, दासी। ऊंट, ऊंटनी। भाई, बहन। सो इसी प्रकार से आपको इनको बच्चों को घर पे प्रैक्टिस करवानी है। सो अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, ऊपर दिए शब्दों में से सही शब्द का चयन कर नीचे लिखे शब्दों के सामने लिखें। तो यहाँ पे हमें कुछ शब्द दिए गए हैं, बड़ा, गरम, रोना, बाहर, कड़वा, रक्षक, सर्दी, गुण और जन्म। और नीचे हमें यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं और इन शब्दों को पढ़ के जो इनका विपरीत शब्द यहाँ पे लिखा है वो हमें ढूंढ करके यहाँ पे लिखना है। तो फर्स्ट नंबर पे हमें दिया गया है हंसना। हंसना का विपरीत शब्द होगा रोना। मीठा, कड़वा। भक्षक, रक्षक। अवगुण, गुण। ये हमारे विपरीत शब्द है। छोटा, बड़ा। अंदर, बाहर। गर्मी, सर्दी। मृत्यु, जन्म। तो यहाँ पे हमने कंप्लीट किया हमारा question number three. So next question है, वर्ग पहेली में शब्द दिए गए हैं, ढूंढकर लिखें। तो यहाँ पे हमें वर्ग बना के दिया गया है और ये एक पहेली है। यहाँ पे हमें शब्दों को देखना है और ढूंढ करके यहाँ पे लिखना है। तो चलिए देख लेते हैं। प न घ ट, ये क्या बन गया बच्चों? पनघट। तो इसको हम यहाँ लिखेंगे पनघट। उसके बाद है आसमान, आसमान, सॉरी ये नीचे तक है तो यहाँ लिखेंगे आसमान।
नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है हे उ म, ये कुछ नहीं बन रहा है। कछुआ, कछुआ, क छ में छोटे उ की मात्रा आ, कछुआ। अ म ग र, ये कुछ नहीं बन रहा है। आगे देख लेते हैं। मगर, मगर, म ग र, चिड़िया, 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 चिड़िया। इसी प्रकार से और भी ढूंढने और यहाँ पे लिखने हैं। So next question we have, समान अर्थ वाले शब्द पर राइट का निशान लगाएं। तो यहाँ पे हमें शब्द दिए गए हैं और यहाँ हमें कुछ और शब्द दिए गए हैं, जो उस शब्द का मतलब है उस पे हमें राइट का निशान लगाना है और बाकियों को छोड़ देना है। तो फर्स्ट नंबर पे दिया गया है वृक्ष। वृक्ष का मतलब होता है जंगल, पेड़, फूल या पौधा। वृक्ष का मतलब होता है पेड़। प्रसन्न, प्रसन्न का मतलब होता है खुश होना, तो क्रोध, दुखी, नाराज, खुश, तो खुश हमारा सही है। बाग, बाग का मतलब होता है बगीचा। बेटा, बेटा का मतलब होता है पुत्र। नदी, नदी का मतलब होता है तटनी। मित्र, मित्र का मतलब होता है सखा और दोस्त, दोनों ही करेक्ट है। तो यहाँ हमने हमारे समान अर्थ वाले शब्दों पर राइट का निशान लगाया है। So next question we have, खाली स्थान में का, की या के लगाइए। तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, हमें देखना है कहाँ पे का लगेगा, की लगेगा या फिर के लगेगा। तो चलिए इन सेंटेंसेस को पढ़ लेते हैं। मुर्गी डैश अंडे, मुर्गी का अंडा या मुर्गी के अंडे? मुर्गी के अंडे, क्योंकि अंडे हैं, बहुत सारे अंडे की बात हो रही है। अगर एक अंडा लिखा होता तो हम लिखते मुर्गी का अंडा। मम्मी डैश कार, मम्मी की कार। पापा का पेन, पापा का पेन। सुबह डैश नाश्ता, सुबह का नाश्ता। गाड़ी डैश पहिया, गाड़ी का पहिया। अगर यहाँ पे पहिए होता तो लिखते गाड़ी के पहिए। दीदी डैश किताब, दीदी की किताब। समोसे की चटनी, तो यहाँ पे आएगा की। तो ऐसे छोटे-छोटे सेंटेंसेस आप अपने बच्चों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, उनसे उनकी प्रैक्टिस जो है वो सेंटेंस बनाने की बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगी। सो, आज हम लोगों ने डिस्कस किया है class 2 Hindi worksheet. I hope आज की वर्कशीट जो है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन पे जाकर के ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली जितनी भी न्यू वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.